आज हम बनाएंगे rasgulle. इसके लिए मैंने लिया है 1 लीटर दूध और आधा छोटा कटोरी नींबू का रस। अब हम दूध को गैस पे उबालेंगे। दूध उबालते समय बीच-बीच में चम्मच चलाते रहें क्योंकि इसके ऊपर मलाई नहीं आनी चाहिए। अब दूध उबल रहा है। दूध को 2 मिनट के लिए उबालेंगे। दूध हमें ज़्यादा देर तक उबालना नहीं है। अभी गैस को बंद कर देंगे। हमें दूध को ज़्यादा गर्म या ज़्यादा ठंडा नहीं करना है। अब चम्मच चलाते चलाते धीरे धीरे नींबू का रस मिला देंगे। नींबू का रस एक साथ नहीं डालना है। अभी आप देख सकते हैं थोड़ी देर में ही छेना निकलना शुरू हो गया है। आप देख सकते हो हमारा छेना बनकर तैयार हो गया है। छेना को आप छन्नी के ऊपर डालेंगे। अब छेना को थोड़ा थोड़ा पानी से धो लेंगे जब तक नींबू का फ्लेवर ना जाए। छेना को और 2-3 बार धोएंगे। अभी कपड़ा देके छेना में से पानी को अच्छे से निचोड़ेंगे। आप देख सकते हैं छेना पूरी तरह तैयार है, ज़्यादा सूखा नहीं और ज़्यादा मॉइस्चर नहीं। अब अच्छे से मसल के छेना का छोटा छोटा बॉल बनाना है। अब हमारा छेना का गोला बनके तैयार हो चुका है। अब हम बनाएंगे चाशनी। इसके लिए हमने लिया है 1 कप चीनी और 3 कप पानी।
अब हम पतीले को गैस में चढ़ाएंगे और उसके ऊपर चम्मच चलाते चलाते फुल आंच में चाशनी को उबालेंगे। अब चाशनी बनके तैयार है। अब फ्लेवर के लिए मैंने 3 इलायची लिए हैं। आपको इलायची पसंद ना हो तो स्किप भी कर सकते हैं। अब चाशनी उबलते समय एक एक करके छेना के बॉल को डालेंगे। ध्यान रहे, हमें एक साथ बॉल को नहीं डालना है, एक एक करके डालें। छेना के सारे गोले चाशनी में तैरना चाहिए। अब आधे घंटे के लिए मीडियम आंच में पतीले को ढक देंगे। अब आधे घंटे बाद हमारा rasgulla बनके तैयार हो चुका है। Rasagolla अच्छे से पकने के लिए आधा घंटा टाइम लगा। Rasgulla पका है या नहीं जानने के लिए एक कटोरे में ठंडा पानी लेके एक rasgulle को इसके अंदर डालेंगे। अगर rasgulla कटोरे के नीचे बैठ जाए तो आप जान लीजिए कि rasgulla पूरी तरह बन चुका है। आप देख सकते हो हमारा rasgulla कुछ इस तरह बना है।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर कीजिए और हमारे नए वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना मत भूलिए। धन्यवाद।